नमस्कार दोस्तों, मैं Pranav आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे वीकली nifty banknifty के analysis वाले वीडियो के अंदर में। वीडियो शुरू करने से पहले जैसे आप सभी लोगों को पता है, यहाँ पे मैं जो कुछ भी analysis दे रहा हूँ that is purely my point of view, तो आप मेरे analysis को ध्यान से सुनिएगा, पेपर पेन लेके बैठिए, साथ में नोट्स बनाते हुए चलिए, और जब भी आप इसके अंदर में कहीं भी पोजीशंस बनाते हैं make sure you ask your financial adviser. So दोस्तों, लास्ट वीक मैं आप सभी के सामने आया था, वहाँ हम लोगों ने डिस्कशन किया था कि nifty एंड banknifty मुझे क्या चीज़ें दिख रही है। बहुत सारे लोग वहाँ से मार्केट को गिरता हुआ देखना चाहते थे। मैं आपको बोला कि मार्केट में यहाँ पे मेरा ऊपर का एक टारगेट पेंडिंग है, वहाँ तक जाना है, they are full freedom. उसके बाद भी ऊपर जाने के बाद भी मेरा ऐसा अभी भी मानना है, था उस टाइम पर अभी भी मानना है कि इनका नीचे में अभी भी काम कुछ पेंडिंग है जो इनको पूरा करना चाहिए। अगर इनको यहाँ से आने वाले टाइम में और अच्छे से एक रैली बनानी है, चाहे ऊपर की बनानी हो नीचे की बनानी हो, हालांकि बनानी तो ऊपर की है, बट यहाँ से अगर इनको और ऊपर जाना है तो पीछे जो छूटे हुए काम है वो सारे पूरे हो जाने चाहिए, तो टेंशन फ्री हम यहाँ से ऊपर की तरफ में जा पाएंगे। तो फिर मार्केट ने इस हफ्ते क्या किया उसको एक बार देख लेते हैं। प्लस हम लोगों ने इस हफ्ते बेसिकली कल ही हम लोगों ने वन परसेंट क्लब शीट जो है हमारी ऑफिशियल opulencia learning की वो लॉन्च हो चुकी है हमारे वेबसाइट के ऊपर में, तो मैं आपको उसके बारे में बता दूंगा कि क्या आपको चीज़ें उसके अंदर में दिखने वाली है। प्लस मंडे वाले दिन हम लोग एक कॉम्प्लीमेंट्री सेशन भी कर रहे हैं, um, आपको जो लिंक है वो टेलीग्राम हैंडल पे मिल जाएगी। सो you make sure करना कि आप लोग वहाँ पे उस सेशन में ज्वाइन आउट कर रहे हैं मेरे साथ में, एंड जो भी लोगों ने उसका सर्विस लिया रहेगा you are most welcome, you will be joining in there and that is a game changer sheet at all. आप लोगों ने पिछले साल जिन्होंने लिया है वो सब जानते हैं, और इस साल हमने बहुत सारी चीज़ें उसके अंदर में और एडअप करी हुई है। तो एक बार जल्दी से चलते हैं चार्ट पे, ग्लोबल मार्केट्स देख लेते हैं, इस बार का डेटा क्या है उसको देख लेते हैं, फिर हम हमारे इस मार्केट के सेटअप के साथ में चलेंगे कि अब यहाँ से आने वाले हफ्ते में जिसके अंदर में चार दिन का कारोबार है, छुट्टी है हमारी रामनवमी की, तो चार दिन ही कारोबार होना है, तो उस चार दिन के अंदर में मार्केट किस किस लेवल तक आ सकता है और मेरा इस पूरे हफ्ते के लिए क्या व्यू है उसको भी जान लेते हैं। तो आइए चार्ट पे पहले देखते हैं। तो गाइज ये हमारे सामने आ रहा है nifty का डेली टाइम फ्रेम का चार्ट। इस डेली टाइम फ्रेम के चार्ट के अंदर में ये मेरा टारगेट था। जब मैं आपके सामने लास्ट टाइम मिला था तब हम यहाँ पे थे, यहाँ से इस हफ्ते में चार दिन का कारोबार था, हम यहाँ से ऊपर गए, सब कुछ हुआ, नीचे की तरफ में आ गए, लेवल के ऊपर में गए, इसको एक्चुअली टच हमने मंडे को ही कर दिया था। फिर ट्यूसडे वाले दिन हम लोगों ने देखा कि यहाँ से हम लोग स्ट्रेट फॉरवर्ड नीचे की तरफ में आए, ऊपर खुले, नीचे आए, पर क्लोजिंग इस लेवल के ऊपर नहीं मिली। Then on Wednesday we got the closing here, जो पहली कैंडल क्लोज था, Thursday holiday and today was a Friday, तो फ्राइडे वाले दिन हमको यहाँ से टच करके मार्केट नीचे की तरफ में आ गया और अभी इस लेवल को प्रॉपर रिस्पेक्ट कर रहा है। तो ये जो मेरा फाइनल लेवल है इसको तो मार्केट ने रिस्पेक्ट कर दिया है, बट अब इससे आगे का गेम प्लान क्या हो सकता है उसको समझेंगे। साथ में देख लेते हैं banknifty में क्या हुआ। banknifty जब मैं आपके सामने लास्ट टाइम आया था मैं आपको बोल गया था यहाँ से काम हुआ है। मेरा मिनिमम मानना है कि इस हाई को बनाना है न्यू हाई, तो इन्होंने न्यू ऑल टाइम हाई बना दिया ऑन मंडे। एंड then इस पूरे हफ्ते के लिए मेरा फाइनल टारगेट का जो लेवल था वो डॉट था फोर्टी नाइन थाउजेंड। आप देख सकते हैं किस तरीके से बढ़िया उस लेवल के आसपास में मार्केट गया, वहीं पे अटका, पिछले दिन भी अटका, नेक्स्ट डे खुला तो क्लोजिंग वहां करवाया और उल्लू बना के सब लोग यूएस फेड को रीजन दे रहे हैं, बट मेरा ऐसा मानना है कि रीजंस बनाए दिए जाते हैं, प्राइस आपको पहले ही बोल दी जाती है। तो प्राइस ने पहले बोल दिया था, इसलिए मैं आपको इस लेवल से बताते हुए आ रहा हूँ कि यहाँ तक हमको आना है, यहाँ पर रिजेक्शन मिला तो इसने भी फॉर अ फर्स्ट टाइम यहाँ पे प्रॉपर रिजेक्शन दे दिया हमारे टारगेट पे। तो अब यहाँ से हमको क्या गेम प्लान करना चाहिए, क्या चीज़ों की तरफ में ध्यान रखना चाहिए, उसको देखने के लिए हम सबसे पहले चलते हैं हमारे सेक्टर्स के ऊपर में, और हम एक बार सेक्टर्स को सारे देख लेते हैं कि यहाँ पे हमारे सेक्टर्स हमको क्या डिफाइन कर रहे हैं। ऑटो बहुत ही तगड़ा था, बहुत ही अच्छे तरीके से ऊपर की तरफ में जा रहा था, अभी भी ऊपर की तरफ में ही है। ये बहुत ही अच्छी कैंडल बनी है, whether this is a pump and dump candle, और यहाँ पे मार्केट अभी ये बोलने की कोशिश कर रहा है कि हम यहाँ पे ही रुकने वाले हैं, उसको एक बार समझ लेते हैं। यहाँ टच करने के बाद इसने अभी फिलहाल करेक्शन दिखाया है, तो यहाँ पे तो फिलहाल ये बुलिश स्ट्रेंथ के साथ में खड़ा है। जब तक इस लो के नीचे नहीं आता 21,400, तब तक कोई नेगेटिविटी मुझे यहाँ पे नजर नहीं आती है। Next coming to the energy, energy ने अपना बहुत ही बढ़िया बाउंस लिया है। बाउंस लेके फिलहाल अभी ये साइडवेज है और पिछले कई टाइम से इस रेंज के अंदर में ही काम कर रहा है, तो इसको हम एक करेक्शन फेज में ही मानेंगे। IT, IT भी करेक्शन फेज पे हमारे डॉट ब्लैक लाइन पे काम कर रहा है, let them do. Then we have the pharma. Pharma भी अपनी एक चाल के अंदर, मतलब ये कैंडल ना थोड़ी सी खराब कैंडल है, इसका अगर फॉलो थ्रू आपको अगले हफ्ते देखने को मिलता है तो सीधा टारगेट मेरा ये ब्लू लाइन है विच इज अराउंड 18,000। अभी हम खड़े हैं 18,800 पे, तो 800 पॉइंट का फॉल अभी भी पेंडिंग है। तो अगर ये आता हुआ दिखता है तो pharma will be entering into the quick correction in the coming days. Looking at the PSU, PSU तो पूरा साइडवेज है, तो ये भी करेक्शन के अंदर में ही है। एक या दो ही सेक्टर है जो बढ़िया तगड़े चल रहे हैं, बाकी तो सब करेक्शन में है। इंफ्रा एक अगला सेक्टर है जो बढ़िया तगड़ा अपने अपसाइड की तरफ में होल्ड कर रहा है। अब इसको यहाँ पे आके थोड़ी करेक्शन कंप्लीट करना है तो इस लेवल तक आ सकता है 8250 के आसपास में, तो आप इसके तरफ में ध्यान रखिएगा, ये भी बुलिश स्ट्रेंथ शो कर रहा है। फिन nifty बोल गया था मैं आपको, फिन nifty को एक न्यू ऑल टाइम हाई बनाना है, इस लेवल के ऊपर निकला, इसने भी अपना न्यू ऑल टाइम हाई बनाया, अब न्यू ऑल टाइम हाई बना के यहाँ पे नीचे आ गया। अब अभी भी फिन nifty इस लेवल को भी टच करेगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो अगले हफ्ते अगर आप देखते कि इस लेवल तक आ रहे हैं 400 के आसपास में, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। 400 के नीचे अगर ये जाने की कोशिश करता है तो थोड़ा सा कंसर्न रहेगा कि ये करेक्शन के अंदर में और एडअप कर रहा है अपनी मूव। तो अभी तक तो फिलहाल यहाँ पे अभी सीधा निकला है ऊपर की तरफ में, और यहाँ पे गैप बना के भी नीचे है, तो थोड़ा सा इस रेंज के अंदर में इस हफ्ते के अंदर में प्ले आउट कर सकता है। और कारोबार भी इस हफ्ते कम है तो चीजें मैच आउट हो रही है। Looking at the realty, realty ने अपनी यहाँ से चाल बनाई, अटक अटक के जा रहा है ऊपर में, ज्यादा पुल अप नहीं, मतलब मूव नहीं बना पा रहा है। 970 तक गया, बीस रुपए से हमारा अब ये टारगेट छूटा है, अभी भी बीच में फंसा है। तो देखो गाइस, सिंपल लॉजिक है, जब तक आप इस ब्लैक लाइन के नीचे नहीं आते आपके पास में पूरी की पूरी संभावना है कि आप यहाँ से किसी भी दिन ऊपर की तरफ की चाल बना के अपना एक 1000 का टारगेट पूरा कर सकते हैं। ठीक है, तो अभी तक बुलिश स्ट्रेंथ के साथ में है तो कोई दिक्कत नहीं है। Then looking at the commodity, ये भी बढ़िया अपने ऊपर की तरफ में होल्ड कर रहा है, ये भी बीच में अटका है, तो अभी इसको भी देखना पड़ेगा, जब तक इस रेड लाइन के नीचे क्लोज नहीं करता तब तक तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ये भी हमको बुलिश साइन शो कर रहा है। तो अभी तक हमने जितने भी सेक्टर्स देखे सारे के सारे ये बोल रहे हैं कि हम लोग एक तो करेक्शन में है, फार्मा को छोड़ के ये मतलब फार्मा करेक्शन में आ रहा है, उसको छोड़ के बाकी सारे बोल रहे हैं कि ऊपर की तरफ में होल्ड है। तो मुझे कहीं भी मेजर नेगेटिविटी वाला साइन नजर नहीं आता है। अब पिछली बार जब मैं आपके लिए वीडियो बनाया था तो आप में से कुछ लोगों ने मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज डाला कि सर एक बार अगले हफ्ते जब आओगे तो एक चीज और क्लियर आउट कर देना कि गोल्ड जो जिस तरीके से बढ़ रहा है इसके लिए आपका व्यू क्या है। तो गाइस सिंपल लॉजिक है, गोल्ड एक हम हेज मानते हैं जब कभी मार्केट करेक्शन करने वाला होता है तब। अभी के टाइम पे मैं आपको एक हिंट देता हूं, देखो मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड बताता हूँ, डायरेक्ट हिंट देके आपको छोड़ रहा हूं और आप समझ जाएंगे कि यहां से मैं आने वाले टाइम में क्या देख रहा हूं। गोल्ड बढ़ रहा है, सारे स्टॉक्स बढ़िया अपने हाई के आसपास में है, मेजरली इंडियन मार्केट हाई पे है, nifty हाई पे है, bank nifty हाई पे है, then we have the Sensex वो भी हाई पे है, बाहर के मार्केट्स भी टॉप पे है, गोल्ड सिल्वर दोनों की बढ़ोतरी हो रही है, साथ में इंडियन करेंसी वीक हो रहा है और इसके साथ में ऑयल बढ़ रहा है। अभी ऑयल के चार्ट पे आऊंगा, आपको ऑयल दिखाऊंगा। ये ना पूरा का पूरा सेटअप ऐसा है जिसके अंदर में सबको माल उठाने की जल्दी है और रैली के साथ में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। मैं आपको हिंट देता हूं, ऐसे टाइम पे मैं इन्वेस्ट नहीं करता, ठीक है, ऐसे टाइम पे I keep my fund ready. और होता क्या है इसके बाद आप देख लेना, समझदार को इशारा काफी है। मैं हिंट क्या देने की कोशिश कर रहा हूं, अगर ऐसे टाइम पे मैं इन्वेस्ट नहीं कर रहा हूं तो मैं क्या देख रहा हूं, आप समझदार है। तो ये सिचुएशन आपके लिए एक बहुत ही अच्छा लर्निंग हो सकती है जो आपको आने वाले टाइम में देखने को मिलेगा। एक और चीज, आप में से कई सारे लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इलेक्शन के अंदर में जो भी रिजल्ट आएगा उसके बाद मार्केट ऊपर या मार्केट नीचे आएगा। मैं आपको मेरा एक व्यू बता देता हूं यहाँ पे कि मैं क्या एक्सपेक्ट कर रहा हूं। मेरा ऐसा मानना है कि जिस हफ्ते के अंदर में रिजल्ट अनाउंस होंगे उससे एक हफ्ते पहले और उसके बाद रिजल्ट अनाउंस होने के बाद एक हफ्ते बाद या दो हफ्ते बाद तक, मतलब मोटा मोटी तीन हफ्ते का एक गेम बता रहा हूं मैं आपको। मुझे ऐसा लगता है मार्केट कुछ अलग काम करेगा। जैसे कुछ हिस्से वाले लोग हैं जो बुलिश स्टांस के साथ में है, कुछ हिस्से वाले लोग हैं जो बियरिश स्टांस के साथ में है। I think मैंने लास्ट वीक भी आपको कुछ कई हिंट शेयर किया था या फिर मैंने डेली analysis में शेयर किया, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है। अगर मैंने आपको पिछले हफ्ते शेयर किया था तो मुझे बता देना कमेंट्स के अंदर में। मेरा ये मानना है कि इस बार मार्केट साइडवेज हो सकता है, some sort of same setup जो आपको इस बार के बजट में देखने को मिला। एवरीवन वाज एक्सपेक्टिंग समथिंग, कुछ नहीं हुआ, करेक्ट। तो अभी जो जून जुलाई में फिर से हम आएंगे बजट के अंदर में, उसके अंदर में फिर जो भी होगा वो चाल बनाई जाएगी।
तो मेरा ऐसा मानना है कि जब सारे लोग ऊपर या नीचे दो, देखो मार्केट ना कभी भी अलग काम करना है, उसको तीसरे टाइप का आदमी बनना है। तो अगर पहले टाइप का आदमी ये सोच रहा है कि मैं मार्केट में बुलिश पोजीशन बनाऊंगा और मार्केट ऐसे शूट आउट करेगा कि बीजेपी आएगी, दूसरा आदमी सोच रहा है कि नहीं बीजेपी आएगी तो मार्केट पहले ऊपर खड़ा है तो मार्केट नीचे गिर जाएगा। और मार्केट को अगर पता कि दोनों तरफ में सौदे लगे हुए हैं तो सबसे बेस्ट सौदा मार्केट के लिए होगा कि वो कुछ ना करे, तो दोनों आउट हो जाएंगे। और जो ऑप्शन बाइंग में है उनको तो पता ही फिर क्या होता है, जो हीरो जीरो खेलना चाहते हैं उनको तो पता ही फिर क्या होता है। तो जब ये सारे कार्यक्रम होना है तो मेरा ऐसा मानना है हम एक साइडवेज रेंज में रह सकते हैं, maybe for two weeks, maybe for three weeks या मे बी फॉर फोर वीक्स। पर मेरा ऐसा एक analysis निकल के आता है जिसके अंदर में ढाई हफ्ते से लेके तीन हफ्ते तक, मतलब मोटा मोटी दो से तीन हफ्ता हम एक रेंज में प्ले आउट कर सकते हैं। वो रिजल्ट अनाउंस होने के पहले से स्टार्ट हो सकता है या रिजल्ट अनाउंस होते बराबर से स्टार्ट हो सकता है। तो मेरा ऐसा मानना है सबसे बेस्ट सिचुएशन ये हो जाएगी, अनाउंस होने के पहले से काम चालू कर दो तो पोजीशन जल्दी बन जाएगी, तो इन लोगों का स्टॉप लॉस काटने में और आसानी हो जाएगी। And you can see the volatility, range में रहेंगे, एक रेंज, अब वो कितने पॉइंट की रेंज बना था जब हम उस टाइम पे आएंगे तब आपको मैं शेयर करूंगा, पर वो एक रेंज बना के उस रेंज में बहुत भयंकर वॉलेटिलिटी हो सकती है। और उसके बाद सब जब शांत हो जाए माहौल, तब मार्केट बोले देखो अब मैं निकलने के लिए रेडी हूँ। तो ये सारी चीजें मेरा ऐसा मानना है। तो ये कुछ क्वेश्चंस आए थे, सही टाइम पे याद आ गए तो मैंने आपको शेयर आउट कर दी, ठीक है। Now looking at the commodity, commodities के अंदर में क्या हो रहा है, कमोडिटीज अपने आप को यहीं पे होल्ड कर रहा है, तो this is again a good sign, इसमें कोई नेगेटिविटी नहीं दिख रही है। कंजम्पशन भी ऊपर में होल्ड कर रहा है न्यू ऑल टाइम हाई के आसपास, तो ये भी मुझे बुलिश साइन शो कर रहा है। Next looking at the FMCG, it is already in the correction, allow him to do major correction again. Metals last time आपके सामने आया था, हम यहाँ पे थे इस वाली ग्रीन कैंडल पे, यहाँ पे। उसके बाद मैं आपको बोल गया मेरा टारगेट है, टारगेट को छुआ, दो दिन वहीं पे अटका, प्रॉपर रेजिस्टेंस, तो अब ये वाला टारगेट का भी काम पूरा हो चुका है। अगर अब यहां से मेटल करेक्शन में आना चाहता है, इसके पास में टाइम और जगह है। Next looking at the media, media already in the correction, still below blue line, तो इसको अवॉइड करेंगे। मिड कैप, मिड कैप के अंदर क्या हो रहा है, धीरे धीरे ऊपर जा रहा है, पर क्या आपको लगता है बुलिश स्टांस है? बिल्कुल भी नहीं। बट आप देख सकते हो कि कितना ब्यूटीफुली मेरे इस टारगेट वाली लेवल को मार्केट रिस्पेक्ट कर रहा है। इस लाइन को काटा, दो दिन क्लोजिंग किया तो इसके नीचे नहीं आया, तो पूरा काम ऊपर में चलना था, बुलिश स्टांस हो गया। दूसरी बात, शॉर्ट आपको तब तक नहीं करना जब तक इस ब्लू लाइन के नीचे ना आए, तो जब जब आ रहा है तब तब सपोर्ट यहाँ पे ले रहा है, पर ये बार बार टेस्ट होके चीजें वीक हो जाती है। सपोर्ट को आप मल्टीपल टाइम टेस्ट करोगे तो वीक हो जाएगा। तो गाइस अब अगर यहां से मिड कैप नीचे की तरफ में आना चाहता है तो इसको इस लो को काटने देना 49,587, इसके नीचे आके जब काम करना चालू करे तो इस लेवल को टेस्ट कर सकता है, which is around 48,750। इसके नीचे जब आएगा तब करेक्शन में एंटर हो गया, वरना सर अभी ये थोड़ा सा और अगर लैगर्ड वे में ऊपर जाना ना इसको यहां से जा सकता है।
Then we have the small cap. Small cap भी ब्यूटीफुली काम कर रहा है। मेरा ऐसा मानना था कि शायद स्मॉल कैप को एक न्यू ऑल टाइम हाई बनाना चाहिए, बनाया गया इसने 691 and here is around the high 653, नहीं 40-45 पॉइंट से छोड़ गया है, ठीक है। तो अगर बनाना है तो बना सकता है, पर ऐसा मानना है कि एक हाई बना ले न्यू ऑल टाइम है तो ज़्यादा अच्छा, ज़्यादा लोग चिपक जाएंगे, फिर वहां से नीचे जब आएंगे तो ज़्यादा ईजी हो जाएगा। तो स्मॉल कैप भी अभी मेरे हिसाब से करेक्शन में ऊपर जा रहा है, it is just to make an exit, good exit, and उसके बाद शायद फिर वो थोड़ा सा नीचे की तरफ में आके टाइम पास ज़्यादा करे, तो स्मॉल कैप की तरफ में आप ध्यान रखिएगा। जूनियर ये तो तगड़ा चल रहा है और ये चला भी, मतलब चलने से पहले गिरा भी ज़्यादा था, तो इसका भी काम हो चुका है। तो अब ये यहाँ से चल रहा है, तो अब ये भी बुलिश स्टांस के साथ देखो आप सब कुछ बुलिश दिख रहा है आपको, ठीक है। ये हो रहा है आपके डॉलर इंडेक्स के साथ में। क्या बोला मैं आपको, डॉलर इंडेक्स अगर यहां से निकलेगा तो सर ये इस दरवाजे को छूने के लिए निकलेगा। तो अब आप देख लो सर, ये this is a weak sign ना, this is a selling structure market. Selling के अंदर में हम अभी ऑल टाइम हाई पे खड़े हैं, ठीक है। Then Indian rupee again at 83.6, आ गए हम बढ़िया हाई के आसपास खड़े, तो again at the weakest territory. Then we have the oil, oil भी बढ़िया बाउंस ले रहा है, तो ऑयल का भी 97.9 का पिछले बार का टारगेट पेंडिंग है। अब मेरे को लगता तो नहीं इतना ऊपर जाएगा, पर इसी एरिया में खिलाएंगे इसको। तो अगर इसको बुलिश होना है तो इस लो के नीचे आना है 84.49। जब तक इसके नीचे नहीं आता आप समझ लो this is a point of concern. Then we have the DAX. DAX के अंदर में तो पिछले बार भी बोल गया करेक्शन के अंदर में आ जाना चाहिए। तो अभी तो फिलहाल दो दिन की क्लोजिंग आई है, अब इसको देखते हैं किस तरीके से ये प्लान आउट करते हैं डैक्स को, एंड डैक्स को फिर इस लेवल तक आना चाहिए। नास्डैक का भी मेरा करेक्शन व्यू पेंडिंग है, लास्ट टाइम भी मैं आपको बोल गया था। अभी तो फिलहाल साइडवेज है तो कुछ भी ऐसा साइन नहीं शो हो रहा है। और डाउ जोन्स का काम ऑलमोस्ट हो गया है। डाउ जोन्स लास्ट वीक जब मैं आपके सामने आया था हम कुछ यहाँ पे काम कर रहे थे, and then we have seen a proper correction from this particular area, यहीं पे क्लोज करके गया था ये, and from here they have seen a clear correction जो हमारे इस लेवल तक आ गया। अभी भी थोड़ा सा बचा है, तो यहाँ पे अगर साइडवेज हो जाता है तो वो हम नलीफाई कर लेंगे उसको, ठीक है। तो डाउ जोन्स का भी जो काम है ये ऑलमोस्ट मतलब एटी परसेंट, एटी फाइव परसेंट हो गया है, दस पंद्रह टके का थोड़ा सा काम बचा है वो हो जाएगा। Then we have the Bovespa, इसको भी नीचे आना चाहिए था, तो अभी तक तो डॉट वहीं पे खड़ा है, यहाँ से नीचे की तरफ में टम्बल डाउन होता है तो, अ, अपना twelve, अ, one lakh twenty three thousand का लेवल जो है इसको टच करने के लिए मार्केट आ जाएगा। Then we have the S and P, इसकी भी करेक्शन पेंडिंग है, इसको भी इस लेवल तक आना चाहिए। जिस टाइम में मेरे हिसाब से नास्डैक गिरना शुरू होगा तब ये दोनों भाई भाई साथ साथ में गिरेंगे, एंड तब आपको थोड़ा सा ऐसा हो सकता है कि एस एन पी थोड़ी करेक्शन आने वाले टाइम में दिखाए। Then we have the copper, okay, copper एकदम तगड़ा चल रहा है, आप देख सकते हैं मेटल्स के अंदर क्या हुआ है। Then you can see the Russell, ये भी गैप छोड़ के नीचे आया। अब रसल का भी काम पेंडिंग है, मैं तो कब से चाह रहा हूँ कि 1905 पूरा हो जाए, इसी टाइम से वेट कर रहा हूँ मैं 5 फरवरी से, पर ये पहले ऊपर गया, टारगेट को छूने गया, टारगेट को डॉट छुआ, वहां से नीचे आ रहा है, तो अभी भी इधर ही काम कर रहा है ये। तो रसल अगर नीचे आना चाहता है, they have a place, this is a big, this is a big range, मतलब 1900 से 2100, मतलब दो, 2000 पॉइंट के आसपास, दो, सॉरी, 200 पॉइंट के आसपास की जो रेंज है ये, ये बढ़िया अच्छी रेंज है।
ठीक है, तो इसके अंदर ये खेलेगा ये। इंडिया विक्स डॉट सपोर्ट वहीं पे खड़ा जहाँ पिछले हफ्ते खड़ा था, और अभी यहाँ से अगर एक बाउंस आता है तो आप समझ लो कि हमारे मार्केट्स में भी यहाँ से आने वाले टाइम में करेक्शन आना शुरू हो जाएगी कहीं ना कहीं। Okay, then we have the VIX, global VIX 18.5। क्या डिस्कशन हुआ था guys? Hmm, you tell me what did we discuss last time? हमने डिस्कस किया था इसको 18.5 के आसपास में काम पेंडिंग आना चाहिए। कब किया इसने पूरा? एक दिन में काम खत्म किया, फ्राइडे वाले दिन। ठीक है, तो सर अब इसका जो इधर का जो काम था ना, जो ये छोड़ के आ गया था 14 फरवरी के आसपास, 13 फरवरी के आसपास, ये भी पूरा। और अब यहाँ से अगर ऊपर निकला तो आप समझ लो कि ग्लोबल मार्केट में सेल ऑफ स्टार्ट होगा, उस टाइम हमको भी नीचे गिरना पड़ेगा। तो ये एक मेरा क्लियर व्यू है जिसके अंदर में 24.34 का लेवल अब नेक्स्ट है, जो हमारा पिछली बार और पेंडिंग छूट गया है in the month of October. ठीक है, अक्टूबर में हम चले गए थे 23 के आसपास में, 24.34 के आसपास में नहीं जा पाए। तो सर अगर ये इसके ऊपर में क्लोजिंग करना जब भी स्टार्ट करेगा, अभी तो टाइम है, जब कभी भी स्टार्ट करेगा आप अपने चार्ट पे लेवल लगा लो 24.34। Next we have the Nikkei. Nikkei तो ऑलरेडी करेक्शन में है, साइडवेज होके काम कर रहा है, ज्यादा से ज्यादा करेक्शन इसको करना है इस ब्लैक लाइन तक करना है। ठीक है, जो मेरा पहले से मानना है और अभी भी मान रहा हूँ, यहाँ तक आ जाएगा बहुत अच्छा है, नहीं आएगा तो फ्यूचर में फिर आना है तो पड़ेगा ही पड़ेगा। ठीक है, इसको इस लाइन पे तो आना तो पड़ेगा ही, बट यहाँ तक अगर पहले खत्म कर जाता तो बहुत अच्छा हो जाएगा। ठीक है, तो Nikkei remains at a very good place. Next we have the gold. ये हो रहा है सारा काम, तो गोल्ड के लिए मेरा क्या व्यू था मैंने आपको समझा दिया है, और ऐसे टाइम पे क्या होता है आप सब लोग समझदार है, तो मुझे लगता नहीं उस पर डबल डबल डिस्कशन करने की जरूरत है। सिल्वर एकदम तगड़ा भागा है, एंजॉय करो बस। ठीक है, बाहर की यील्ड भी अब राइज होना चालू हो गई है, and you know what happens when they keep on rising it and two years also rises. So कहीं ना कहीं अब जब मैं सारे ग्लोबल मार्केट्स देख रहा हूं तो मेरे सामने कुछ लिमिटेड व्यूज साथ में आ रहे हैं। इंडियन सेक्टर में मेजरली सब ऊपर की तरफ में होल्ड है, और दो तीन सेक्टर्स को छोड़ के जो करेक्शन में पहले से वो है, और एक फार्मा को छोड़ के जो करेक्शन में आना चाहते हैं। तो अभी तक 60% is in the bullish stance doing a sideways move there. कुछ हिस्सा है जो पहले से करेक्शन के अंदर में है तीस टके का, और दस परसेंट जो है वो अभी नीचे की तरफ में आना चाहते हैं तो वो आना शुरू हो जाएँगे। अभी तक कहीं भी नेगेटिविटी का साइन नहीं है, बट ज्यादा बुलिशनेस का भी साइन नहीं है। तो बुलिशनेस कहीं ना कहीं फेड आउट होता हुआ हल्का हल्का साइन आना शुरू हुआ है। अगर प्राइस में ही हमको अगले हफ्ते देखने को मिल जाता है तो वो कंफर्मेशन मिल जाएगा। दूसरी बात, ग्लोबल मार्केट्स में करेक्शन कुछ में स्टार्ट हो गई है, कुछ वेट कर रहे हैं, जैसे एस एन पी नास्डैक के वेट कर रहे हैं, बाकी सब में तो करेक्शन स्टार्ट हो गई है, और वो वेस्ट जैसे तो सब नीचे में खड़े हैं, रसल बेचारा बीच में अटका है, तो है तो करेक्शन वाले फेज में ही, तो कुछ में करेक्शन चल रही है, कुछ सिर्फ रुकने से बचे, कुछ में इस हफ्ते पिछले हफ्ते अपना काम स्टार्ट करके करेक्शन खत्म करने के फेज में भी आ गए हैं। तो मोटा मोटी 80% तो करेक्शन में चल रहा है, 20% काम बचा है, नास्डैक एस एन पी ये दोनों गिरेंगे तो और काम हो जाएगा। तो मेजरली जो करेक्शन का फेज है मेरे हिसाब से वो ग्लोबल मार्केट में स्टार्ट हो गया। अब हम कब स्टार्ट करते हैं, हमने कर दिया है, ये हमको आने वाले हफ्ते में पता चलेगा। अब डेटा देख लेते हैं। डेटा के अंदर में इस हफ्ते इन्होंने क्या काम किया है उस पे जाने से पहले मैं आप सभी लोगों को हमारी न्यू वेबसाइट प्लस हमारा वन परसेंट क्लब शीट जो है लॉन्च ही, उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूं। फिर हम वहां से डेटा वाले शीट पे चलेंगे। So this our new website Opulencia Learning, आप जब सर्च करेंगे आपको मिल जाएगा। And we have planned everything for all of you here. And जो भी लोग आउट ऑफ इंडिया से देखते हैं, जो लोग हमारा डेली analysis का सब्सक्रिप्शन नहीं ले सकते थे, वीकली स्टॉक analysis का सब्सक्रिप्शन नहीं ले सकते, जो हमारे यूएस, यूके एंड जो दुबई से अपने व्यूअर्स हैं जो हमको देखते हैं, उनको कुछ कुछ लोगों को पेमेंट्स में इशू आ रहे थे। So don't worry now, you can make a clear payment on our website and you can get benefit of all the videos there. Okay, looking at the one percent club, this is what we have launched once again for all of you for the financial year of 2024-2025. We officially launched the one percent club sheet. This is the face of uh, one percent club sheet. ठीक है, ये आपको जब भी डिलीवर होगी आप देख लेना। And this is how we have launched it. We have added a sentiment meter here जो मैंने एक्सक्लूसिव बनाया है फॉर इंट्राडे मेजरली। और सेंटिमेंट्स जो है आप डेली, वीकली और मंथली का पूरा व्यू लेके चल सकते हैं। साथ में जो भी आप चार इंडेक्स के अंदर में ट्रेड करेंगे, सेंसेक्स एड अप नहीं किया गाइस हमने इसके अंदर में, because Sensex का डेटा लेने में बड़ा मेहनत हो रही है और वो मिल नहीं रहा है आसानी से, तो इसलिए मैंने उसको अवॉइड किया यहाँ पे। तो हमने nifty bank nifty, फिर निफ्टी मिड कैप ये चारों को रखा हुआ है। एंड इसके जो लॉट साइजेस है आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसको आप कस्टमाइज भी कर सकते हैं। इनिशियल कैपिटल, रिस्क और कितने दिन आपको लगेगा पैसा डबल करने के लिए, if you go with that particular percentage of return on that particular day, so आपको दिख जाएगा कि आप कितना यहाँ पे कर रहे हैं। अगर आपको लगता है नहीं मैं एक दिन में दो परसेंट का रिस्क लेता हूँ, आप दो परसेंट कस्टमाइज कर सकते हैं, तीन परसेंट, चार परसेंट जो भी है आप यहाँ कस्टमाइज कर सकते हैं। Additionally what we have given is, once you got the setup and now if you are planning to take a trade in any of these index, just go and select the index which you want to select here. जैसे आपको आपको दिख रहा है कि मिड सिलेक्ट यानी मिड कैप का ट्रेड यहाँ पे लगा है। अब ये शीट आपको एक सजेशन देती है कि if you really want to plan a trade on the call side, if you want to trade on a put side, click here, you will get another option for the put side. If you want to plan a trade for the call side, तो आप ये दो स्ट्राइक प्राइस की तरफ में ध्यान दे सकते हैं। जो लोगों को स्ट्राइक प्राइस सिलेक्शन में दिक्कत होती है तो आपको देख सकते हैं यहाँ पे आपको ये रेफरेंस में यहाँ पे मिलेगा। दूसरी बात, आप इस कैपिटल के ऊपर मैक्सिमम जब मिड कैप के अंदर में काम कर रहे हैं कितने लॉट ले सकते हैं, तो हमारी शीट बोलती है आप मैक्सिमम टू लॉट्स ले सकते हैं, that is nothing but one fifty quantity. अब ये लॉट साइज कम हो जाएगा तो आप इसका लॉट साइज कम कर लीजिए यहाँ पे अगले महीने से, और लॉट साइज कम करने के बाद ऑटोमेटिकली आप देखेंगे आपको भी यहाँ पे शीट ऑटोमेटिकली रिकमेंड करना चालू कर देगी आप कितने लॉट साइज में काम कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। And then if you want a data कि आपने पूरे साल भर के अंदर में या उस पूरे महीने के अंदर में आपने कौन से कौन से इंडेक्स में सबसे मेजर काम किया, तो if just click here, select जिस इंडेक्स के अंदर में आपने ट्रेड किया and just take a trade taken. एक बार ट्रेड लिया तो एक बार सिलेक्ट करके एक बार ट्रेड टेकन दबाइए, तो आप जे एंड में जाके आपके पास में हिस्ट्री रहेगी कि आपने कौन से कौन से इंडेक्स में दिन भर में से तीन ट्रेड लिया, चार ट्रेड लिए। तो अगर आपने bank nifty में दो बार लिया तो select bank nifty here, click two times, Nifty में एक बार लिया, click Nifty here and click trade taken one time, and mid cap में एक बार किया तो मिड कैप सिलेक्ट करके यहाँ पे आप ट्रेड टेकन कर दो। तो इससे आपका पास में पूरे महीने भर का डेटा रहेगा जिससे कि आपने क्या गलतियां करी वो आपको समझ में आ जाएगी कि कौन से इंडेक्स में आपको काम करने से ज्यादा पैसा मिला, कौन से इसमें कम, तो आप उसके हिसाब से मंथ ऑन मंथ अपना रिवीजन करके मंथ ऑन मंथ वाइज आप अपने वहां पे करेक्शंस कर सकते हैं, ठीक है। And then we have launched it here, all the features you will see what are features are there. And then we have the my portfolio segment जो हमने नया ऐड किया। तो अभी आपके पास में अगर चार पांच अकाउंट है तो आपको चार पांच अकाउंट में स्क्रॉल करने की जरूरत नहीं है, आप सारी एंट्रीज इस वाले हमारे शीट में डाल दीजिए। आप देखेंगे यहाँ पे शीट में नीचे में यहाँ पे आपको my portfolio का सेगमेंट दिख रहा है। तो अब जब यहाँ पे आएंगे, प्लस हमने आपको ऑप्शन चेन भी दी हुई है, तो अगर आपको ऑप्शन चेन का भी लाइव मार्केट में देखना है, you can see it here, nifty bank nifty, fin nifty, mid cap, उसके हिसाब से आपको जो स्ट्राइक प्राइस सिलेक्ट करना है आप वहां पे कर सकते हैं, ठीक है। तो my portfolio के अंदर आप सारे रिकॉर्ड्स कर लीजिए, तो हमारी शीट आपको ऑटोमेटिक बताएगी when the target is about to hit, कब स्टॉप लॉस के पास में है, कब आपके उसको लॉस हो रहा है, कौन से स्टॉक लॉस के अंदर में आपको, और पूरा आपका एक साल के अंदर में किस तरीके से अकाउंट में ग्रोथ हुई है, वो सारे की सारी चीजें आपको इस my portfolio मिलेगी। बहुत सारे लोगों को लोन क्लोजिंग शीट बड़ी अच्छी लगी थी, तो लोन क्लोजिंग शीट भी हमने आपके लिए वहां पे रखी है। And these are all the customizable option for all of you, and these are the pricing. जो लोग सब शीट लेना चाहते हैं तो just wanted to buy a sheet, just scan this particular scanner, make the payment. The price is just 399, that is nothing but a 1 rupee for one day. That is simple, इतना सस्ता आइटम मैं आपको दे रहा हूं यहाँ पे, and that should be feasible for everyone. जो आदमी हजार रुपए से भी काम करता है ना, वो अपनी मिस्टेक्स को सुधारना चाहता है, still it will be affordable for all of you. इससे ज्यादा कभी भी जिंदगी में प्राइसिंग नहीं जाने वाली, ठीक है, इस वन पर्टिकुलर शीट की। तो ना इस पे कोई डिस्काउंट है ना कुछ, already everything is there on a discount. बहुत ही रीजनेबल प्राइस पे हम लोगों ने आपके लिए लॉन्च किया है। तो once you make a payment on this particular scanner, make sure that you WhatsApp us on this particular number. अगर आप स्कैनर नहीं करना चाहते, you have given us an alternate UPI ID, आप यूपीआई आईडी भी पेमेंट कर सकते हैं। Now last time I gave you two strategies, this time we are giving you five strategies plus जो भी लोग सैटरडे एंड संडे को, मतलब आज और कल जो भी लोग इस शीट को परचेस करेंगे, आपको एक कॉम्प्लीमेंट्री लिंक आएगी on your particular email ID, जिसके अंदर में आप मेरे साथ में मंडे वाले दिन 9 एम से 3:30 पीएम तक लाइव जुड़ सकते हैं। You will be a part of 1% mentorship, और मैं आपको उसके अंदर में शीट का भी सैंपल दिखाऊंगा कि शीट को आपको किस तरीके से यूज करना है, किस तरीके से हम उसका फायदा उठा के इंट्राडे में पैसे बना सकते हैं। And for that the 5 strategies plus the complimentary session plus the sheet, the pricing is just 3999. Okay, to make that payment, scan the scanner, make the payment and just WhatsApp it on 8788971248. Okay guys, so we have officially launched that. Now coming to the Telegram handle, you can see this is our Telegram handle, Opulencia Learning. Here the data it is. Yep, what they have done, we can see clearly they have bought it very quickly here. Nifty के अंदर में लास्ट दिन में सेल ऑफ किया है, bank nifty में भी अपनी पोजीशंस को होल्ड करके गए हैं। गाइस, एक अलर्ट मैं आपको देना चाहता हूं। जब पिछले हफ्ते हम जुड़े थे, पिछले हफ्ते इनके पास में कोई माल नहीं था।
कंफ्यूज्ड आत्मा थी। अगर आपको लगता है कि ये माल बहुत ही हेवी है और हम यहाँ से बहुत तगड़ा ऊपर जा रहे हैं, मैं आपको सिंपल एग्जांपल देता हूँ। जितने का माल इन्होंने खरीदा है उससे डबल का माल ये एक दिन में बेच सकते हैं। तो ऐसा मत समझ लेना कि ये one thousand, one thousand, one thousand, डेढ़ हज़ार, मतलब मोटा मोटी चार हज़ार के आसपास में जो भी इन्होंने माल उठाया है, ये साढ़े तीन चार हज़ार का करोड़ का माल ये एक दिन में डंप नहीं कर सकते, कर सकते। उसमें से दो हज़ार का माल तो एक दिन में बेच दिया इन्होंने। If this is a pump and dump type situation जो एफ आईज करना चाहते हैं, तो सर वो शायद शॉर्ट्स अपने पहले से बना के रखे हुए हैं, ये पोजीशन हेज करने के लिए भी बनाई जा सकती है। ठीक है, इसका कन्फर्मेशन आपको अगले हफ्ते आएगा। आप ये सच है या गलत इसको समझने के लिए एफ आईज में आओ। एफ आईज ने पिछले तीन दिन में माल उठाया, शॉर्ट्स कुछ भी एडअप नहीं करे, ठीक है, और जो इन्होंने माल उठाया था उससे उतना ही ऑलमोस्ट करीब का शॉर्ट भी करके गए, मतलब अपने लॉन्ग्स को भी कम करके गए। तो इनका इसमें नेट में लॉन्ग बड़ा कम है। स्टॉक्स के अंदर आप देखेंगे लॉन्ग्स बिल्कुल नहीं बढ़ा, शॉर्ट्स हल्के से बढ़ा के गए। लुकिंग एट द क्लाइंट्स, ये तो कंफ्यूज्ड आत्मा है। लॉन्ग जितने थे उतने के उतने ही है, शॉर्ट्स बीच में बढ़ाए थे, शॉर्ट्स को भी कम थे, लॉन्ग शॉर्ट दोनों सेम हो गया भैया, तो तुम तो हेज करके बैठे हो, तो ये हमारे लिए कुछ काम का नहीं है। डीआईज ने शॉर्ट्स बढ़ाए, शॉर्ट्स बढ़ाए मतलब इन्होंने प्रॉफिट बुक किया, because the stocks were at a very good value, market अपने हाई के आसपास में है, तो इनको बहुत ही अच्छी माल बेचने के लिए वैल्यू मिल रही, तो उन्होंने माल बेचा, पर कुछ खरीदा है क्या? Absolutely not, everything remains the constant. तो सर शांत रहो, साइड रहो, ठीक है। और जब एफ आईज माल उठाने की कोशिश कर रहे थे तब इन्होंने तो उनके पहले माल उठा लिया, और जब एफ आईज ने भी माल उठाने की कोशिश करी, इन्होंने अपने पूरे लॉन्ग्स कम कर दिए, शॉर्ट बढ़ाना चालू कर दिया। तो सौदा तो आपको क्लियर दिख रहा है ना कि प्रो एंड एफ आईज के बीच में हुआ, इन्होंने माल बेचा तो फिर खरीदा उन्होंने। तो कहीं ये एक सवाल आपके दिमाग में आ सकता है, और ये मैं आपको लास्ट टाइम भी बोल गया था कि कहीं ऐसा तो नहीं कि जहां हम जैसे लोग सारा माल काटे तब ये खरीदे और एक हजार पॉइंट डेढ़ हजार पॉइंट के आसपास में अपने एक एवरेज का बेस बनाए और वहां पे पूरा माल एनगल्फ करने की कोशिश करे। इसका, इसका जवाब आपको मैं देता हूँ चार्ट पे कि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ। अगर आप चार्ट पे पीछे आएंगे, let me clear the chart, hide all, okay, तो आप यहां देखेंगे लास्ट टाइम जब हम यहां से ऊपर की तरफ में आए, इनको माल उठाने का मौका ही नहीं मिला इस लेवल पे। ये तो यहां से यहां का लेवल देख रहे थे ना एटीन थाउजेंड के आसपास में, तो मैं आपको बोल गया सर अगर ये अभी एटीन थाउजेंड पहुंच गया तो ये एटीन थाउजेंड पे तो रुकेगा नहीं, सत्रह हजार के आसपास जाएगा ये। तो इतना तो मुझे कुछ चार्ट में दिख भी नहीं रहा है। तो इनके जो स्टॉप लॉस लगे थे वो इन एरिया से लगना चालू हुए थे। ये आपको जो गैप अप गैप अप दिख रहा है, तो कहीं ऐसा तो नहीं कि ये एवरेज ही यहीं से बना रहे हैं ट्वेंटी वन थाउजेंड से लेके twenty two thousand, twenty two thousand five hundred के आसपास से। अगर वो केस है तो आप देखेंगे कि ये पूरा एरिया इनका एक एक्यूमुलेशन वाला फेज बन जाएगा।
In that case you pretty well know what they will be doing after that. तो सर इसलिए जल्दी से खुश मत होना, क्योंकि हम इस हाई से ज्यादा ऊपर यहाँ भी नहीं जा पाए और इस हाई से ज्यादा ऊपर हम यहाँ पे भी नहीं जा पाए। तो सर कंफ्यूजन वाली स्टेट है, अलर्ट ज्यादा रहना है और डेटा को ध्यान से पढ़ना है और अपने आंखें और, अ, अपनी जो, अ, कान है ना इनको खुले रखना है, ठीक है। तो इसको खुला रख के जब मैं यहाँ पे डिसीजन लेता हूँ तो मुझे सर कुछ भी नया नहीं दिख रहा है। एक चैनल पैटर्न यहाँ दिख रहा है, इस चैनल पैटर्न के ऊपर यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया, लास्ट टाइम इन्होंने यहाँ लिया था तो इस लेवल के आसपास में आ गए। अभी भी यहाँ पे, अब यहाँ से मैक्सिमम जो दरवाजे खुलते हैं वो खुलते हैं मेरे 21,900। बट सिंपल लॉजिक है गाइस, 900 पे आना तो मतलब आपको पहला कंफर्मेशन तो 22,300 पे मिल जाएगा, ठीक है। तो बेटर वेट फॉर 22,300, इसके नीचे आता है तो फिर ये अपना नीचे का काम करने के लिए आना शुरू हो जाएगा, वरना ये इस रेंज में भी टाइम पास करवा सकते हैं। Looking at the bank Nifty, bank Nifty जब तक इस लेवल के नीचे आके दो दिन क्लोज नहीं करती 47,987, तब तक तो आप शॉर्ट के बारे में सोचना मत। क्यों? बड़े टाइम अगर आप यहाँ देखो, मैं एक बार ना सारे इंडिकेटर्स को हाइड कर देता हूं तो आपको अभी यहाँ पे क्लियर दिखेगा। क्यों? क्योंकि इसके नीचे जब आना चालू करेगा तो ये एक नीचे से इसका एक चैनल बनता हुआ आ रहा है, इस चैनल के लोअर लेवल पे आएगा which is around 46,575, ठीक है। तो तब तक यहाँ पे साइडवेज करवा सकता है, आपको बोल सकता है कि आप शॉर्ट्स बनाओ, बीटीएसटी लेके जाओ, सब कुछ लेके जाओ, पर यहाँ पे जल्दी से प्लान आउट मत करना जब तक इस लेवल के हम नीचे नहीं आते। तो इस हफ्ते के लिए हमारा इंपॉर्टेंट लेवल क्या बन गया, यहाँ से 500 पॉइंट नीचे 48,000। nifty के लिए इंपॉर्टेंट लेवल क्या बन गया, यहाँ से 200 पॉइंट नीचे 22,300। इसके नीचे गया तो कंफर्मेशन ज्यादा नीचे आने की क्यों हो जाएगी, क्योंकि ये बॉक्स भी वही लेवल का है ना, क्योंकि इसके अंदर में क्लोजिंग आ गई मतलब सबसे ज्यादा समय इसके अंदर बीतेगा, तो हम पूरा पूरा सेफ हो जाएंगे। अब छोटे टाइम फ्रेम पे चलते और वहां पे समझते हैं कि मेन गेम क्या हो रहा है, ठीक है। अब ये पूरे लेवल्स जो है ना, ये डॉट टू डॉट लेवल काम हुआ है, अब इसको मैं हटा देता हूँ, पूरे चार्ट्स को हम यहाँ पे क्लीन कर देते हैं, ठीक है। और नीचे से एक ये ट्रेंड लाइन आ रही थी, इसको भी तोड़ के नीचे की तरफ में आ गया, तो मोटा मोटी ये भी हमारा काम यहाँ पे खत्म हो चुका है, ठीक है। Just give me a second, आपकी चार्ट पे भी अगर कुछ लेवल्स लगी होगी प्लीज आप इसको भी क्लियर आउट कर लीजिएगा, ठीक है। ये लेवल को मैं क्लियर आउट नहीं कर सकता हूँ, इसका इंपॉर्टेंस मैं आपको बाद में बताऊंगा। अब looking at the bank Nifty, अगर ये सेलिंग स्ट्रक्चर में आना है तो मेरे हिसाब से मंडे को ही आ जाएगा। छोटे टाइम फ्रेम के अंदर में ये हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है, 450 से 550 का लेवल, ठीक है। मैं इसको भी एक बार ना हटाई देता हूँ और आपको एक रेक्टेंगल बॉक्स बढ़िया से बना के दे देता हूँ। This is a rectangle box, ये वाला, ठीक है। ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट लेवल, अगर इसके नीचे हम आते हैं तो सीधा लेवल आता है हमारा 48,183, यहां तक हम बिल्कुल आ जाएंगे 15 मिनट्स के अंदर में। This is again a very important and a crucial area, ठीक है, यहां तक के दरवाजे तो सर हमारे पास में क्लियर कट ओपन है। ठीक है, अब अगर आप लॉन्ग करना चाहते हो तो क्या ये जगह है लॉन्ग करने की? सर देखो मार्केट जिस तरीके से यहां से ऊपर में गया है, बिल्कुल ये जगह अगर आप यहां से मार्केट बाउंस लेना चाहता है ना, बिल्कुल ये जगह है जहां से मार्केट बाउंस ले सकता है। एग्जाम्पल देने के लिए आपको सैंपल दिखाता हूं यहाँ पे। Just go to the Fibonacci, from this particular move we have made this move, see we are at 38.2% और यहाँ पे डॉट हमारा 61.8% का लेवल आ रहा है। तो 380 पहला टारगेट, दूसरा टारगेट 48,223। अगर यहां तक भी आते हम तो यहां तक दरवाजे हैं। Once we start coming below this, ये पूरा पैटर्न का कंफर्मेशन इस लेवल के नीचे मिलेगा। ये जो बाइंग स्ट्रेंथ यहां से बनी थी, बाय ऑन डिप्स का पूरा सेटअप यहां टूटेगा, तो हम सीधा इस बॉक्स पे आएंगे which is around 47,640। ठीक है, तो आपको तो वैसे ही बता दिया हूं मैं, 48,000 के नीचे आते बराबर दिक्कतें और बढ़ जाएगी। वन डे टाइम फ्रेम पे दिखा है, छोटे टाइम फ्रेम में उसका कंफर्मेशन 48,200 पे मिलना शुरू हो जाएगा। बस ये सेटअप आपके लिए है। लॉन्ग करना है, यहां से मार्केट ऊपर जाना चाहता है बिल्कुल जा सकता है, पर लॉन्ग की सबसे अच्छी अपॉर्चुनिटी 48,226 के पास मिलेगी। यहां संभल गया तो संभल गया, छोटा स्टॉप लॉस ला के आप यहां से प्लान आउट कर सकते हो एक बाउंस प्ले करने के लिए। यहां से भी अगर मार्केट बाउंस लेना चाहता है ले सकता है, और कहां तक जा सकता है बाउंस, इस गैप तक जा सकता है। ठीक है, so this is a gap which they can plan out for. So यहां से 4500 से लेके मोटा मोटी 900, तो 400 पॉइंट का गैप आपको यहाँ पे मिल जाएगा प्ले करने के लिए। ठीक है, so you plan a trade intraday के अंदर में आप इस तरीके से प्लान आउट कर सकते हैं। Now coming to the Nifty, what we are able to see, Nifty के अंदर में सर आपको मैं थोड़ा सा एक बड़ी पिक्चर दिखाना चाहता हूं, उसके लिए मुझे ये भी चार्ट्स पूरे आपके सामने क्लियर करना पड़ेगा। तो जो लोगों ने सेम कॉपी पेस्ट करके बनाया है, please you also guys clear it out. ठीक है, we have these levels also, perfect, everything remains the same then. ठीक है, अगर आपको मैं अभी ये चार्ट वन आवर टाइम फ्रेम में करके दिखाऊं तो आपको एक पैटर्न दिखना चाहिए। Can someone tell me what kind of pattern is this? Correct, majority लोगों ने पकड़ लिया, जिनको अभी भी नहीं समझा अब देख लो। ठीक है, so this is a pattern of a double top. Double top का कंफर्मेशन आएगा once we start going below this level of 22,500। अगर ये 22,500 के नीचे आता है, convert this chart to 15 minutes time frame, what is the immediate target which you can see? इसके नीचे कटते बराबर, where is that immediate target? Absolutely here, which is around 22,345। अच्छा, वन डे टाइम फ्रेम में कौन सा लेवल था? 22,300। बस इसके नीचे आते बराबर सर यहां का काम पेंडिंग है, इसको मैं छोटा कर देता हूं, एक लेवल आपके सामने यहां लगा देता हूं, यहां पे एक गैप वाला काम पेंडिंग है।
जो है 22,130 के आसपास में। तो आप समझ जाओ अभी क्या होना है, ठीक है। इसके नीचे आते बराबर सस्टेन करना चालू करा और आप देख रहे हैं कि सेलिंग आ रही है and also it is coming with the volume. Targets आपके सामने रेडी हो गए 343 एंड फॉर 22,140। मीनवाइल लॉन्ग्स के लिए अब मैं आपको सजेशन नहीं दूंगा, ठीक है। अभी भी हालांकि इसमें सेटअप अभी भी बाय ऑन डिप्स का बना हुआ है, पर डबल टॉप फॉर्मेशन है ना, तो डबल टॉप फॉर्मेशन में अगर ये तोड़ेंगे, रुक के तोड़ना चाहते हो तोड़ सकते हैं। इन दैट केस अगर ये बाउंस भी लेंगे तो भी यहाँ तक बाउंस लेंगे 22,720 जहाँ पे गैप का काम पेंडिंग है, ये यहाँ तक, सॉरी 22,749। तो जब तक ये कटेगा नहीं तब तक तो हम हेवी लॉन्ग्स जा भी नहीं सकते, तो ये रेंज में प्ले करेंगे। तो 500 से लेके 750, एक 250 पॉइंट की रेंज आपके ऊपर में बन गई। अगर इस रेंज के अंदर में काम करेगा तो मार्केट कोई डायरेक्शन प्लान आउट नहीं कर रहा है, और इसको अगर एक बाउंस लेके वापस नीचे की तरफ में तोड़ता है तो ये सेलिंग मेरे हिसाब से थोड़ा स्पीड में आनी चाहिए। In that case we have these two targets which we should be focusing on. Other than that कोई भी चेंजेस नहीं है, सारा प्लान एज सच जा रहा है। एंड मेरे को जो analysis मैंने आपको देना था मैंने आपको दे दिया, वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना वीडियो अच्छा लगा क्या नहीं लगा। प्लस जो भी लोग 1% क्लब शीट लेना चाहते हैं, the booking has been started, अब आप जब इच्छा हो तब आप ले सकते हैं। एंड जो लोग कॉम्प्लीमेंट्री सेशन मेरा चाहते हैं, जो मेरे साथ में जुड़ना चाहते हैं, हम लाइव ट्रेड भी करेंगे, लाइव analysis भी करने वाले उसके अंदर में। सो प्री मार्केट ओपन से मैं बैठूंगा आपके साथ में, एंड मार्केट स्टार्ट से, स्टार्ट होने के पहले से खत्म होने तक मैं आपके साथ रहूंगा। So we will plan few trades here and there and we will try to generate 1 और 2% for the day. Okay, so video अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक बटन जरूर दबाइए, अपने विचार आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। तब तक के लिए आप सभी लोग देखते रहिए opulencia learning. हम मिलते हैं बहुत ही जल्द अगले वीडियो में। नमस्ते।